हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं Financial Accounting. Financial Accounting के अंदर अभी हमारा Consignment Account नाम का चैप्टर हमने स्टार्ट किया है। उसके दो लेक्चर मैं अपलोड कर चुका हूँ। एक में बेसिक कॉन्सेप्ट बताया, एक के अंदर मैंने कंसाइनर बुक के अंदर, कंसाइनर की बुक के अंदर जो Journal Entries होती है वो सिखाई। आज के इस लेक्चर के अंदर मैं आपको एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगा और आपको कंसाइनर की बुक के अंदर जो जो अकाउंट बनते हैं वो सिखाऊंगा। ठीक है, तो क्वेश्चन जो है वो आपको इधर स्क्रीन पे शो हो जाएगा। मैं इस क्वेश्चन को यहाँ मेरे सामने बुक है उसमें से देखूंगा। ठीक है, ओके, चलिए तो हम कर रहे हैं in the books of consignor, consignor की बुक्स के अंदर हम अकाउंटिंग कर रहे हैं। तो क्वेश्चन मैं पढ़ना स्टार्ट कर रहा हूँ, आपको इधर दिखेगा। ठीक है, ये है mister Kapil of Udaipur. Mister Kapil है वो कहाँ के हैं? वो उदयपुर के हैं। ठीक है, consign to mister Bharat of Bhiwadi. Bharat Bhiwadi के रहने वाले हैं और मिस्टर कपिल जो है वो उदयपुर के रहने वाले हैं और वो उसको कंसाइन कर रहे हैं। तो यहाँ पर मिस्टर भरत जो है वो हो गए कंसाइनर और मिस, मिस्टर कपिल जो है वो हो गए सॉरी कंसाइनर और मिस्टर भरत जो है वो हो गए कंसाइनी। तो दो पार्टी हैं, एक है मिस्टर कपिल और एक है मिस्टर भरत। मिस्टर कपिल क्या कर रहे हैं, भरत को गुड कंसाइन कर रहे हैं। तो ये हो गए कंसाइनर और ये हो गए कंसाइनी, यानी कि एजेंट उसके। ठीक है, ओके। अब हम यहाँ पर अकाउंटिंग करने वाले हैं मिस्टर कपिल की बुक्स में। मेन एग्जाम में यही आती है, इसमें Consignment Account आपको बनाना पड़ता है और इसकी Journal Entries मैंने आपको लास्ट लेक्चर में सिखाएगी। तो मैं यहाँ से स्टार्ट करूँगा, in the books of mister Kapil, और जो कौन है, कंसाइनर है। ठीक है, इसकी बुक में तीन अकाउंट बनेंगे, तीन चार अकाउंट बनते हैं, मैंने जैसा बताया था। ये क्वेश्चन में आपको बहुत कुछ समझ में आएगा। अनस्टॉल अनसोल्ड स्टॉक जो होता है वो भी निकालना सीखेंगे आप। ठीक है, एक तो अनसोल्ड स्टॉक निकालना सीखेंगे और इसके साथ साथ Consignment Account बनाना सीख लेंगे आप। और जो हमारा भरत है यानी कि कंसाइनी, उसका अकाउंट भी बनाना आप सीख लेंगे। और एक अकाउंट और आप बनाना सीखेंगे वो है गुड्स सेंड टू कंसाइनमेंट। इस क्वेश्चन के अंदर मैंने एबनॉर्मल लॉस को नहीं लिया है, ठीक है, उसका अलग से ट्रीटमेंट हम करेंगे, उसको अलग से सीखेंगे। ठीक है, ओके। इसके अलावा बीआर जो है उससे रिलेटेड भी चीज़ें आप यहाँ पर समझेंगे और सीखेंगे। मैं सब फटाफट पहले नाम लिख देता हूँ। ये है Consignment Account, ताकि हम आगे पढ़ते जाएंगे और इनके अंदर चीज़ें ट्रांसफ़र करते जाएंगे। ये नॉमिनल अकाउंट होता है। Consignment Account कौन सा अकाउंट होता है? नॉमिनल अकाउंट होता है, मतलब खर्चे होंगे, एक्सपेंसेस होंगे तो डेबिट में, इनकम होगी तो क्रेडिट में। ओके, ये हो गया कंसाइनी अकाउंट, यानी कि पर्सनल अकाउंट है भरत का, और भरत हमारे लिए एक तरीके का डेटर या क्रेडिटर बनेगा, वो समय के हिसाब से देखेंगे, एंट्री के हिसाब से होगा। और यहाँ पर हम एक बना देंगे गुड सेंट to consignment account. और ये तो सिंपल ही है, इसका जो भी बैलेंस होगा वो हमारे ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर चला जाएगा। अभी हम कौन है, हम मिस्टर कपिल है, अपन मिस्टर कपिल की बुक्स में अकाउंटिंग कर रहे हैं एक तरीके से, ठीक है। ओके, आगे क्वेश्चन को पढ़ता हूँ। On first June 2016 200 cycle of at the rate 1500 per cycle at cost. कितनी साइकिलें भेजी है, 200 साइकिल सेंड कर दी और एक साइकिल है 1500 रुपये की। तो हम यहाँ लिख देंगे Consignment Account में to good sent to consignment, ठीक है। कितनी साइकिल है, 200 साइकिल, एक साइकिल कितने की है, 1500 की, तो ये हो गया 3 लाख, यस ओके। क्योंकि खर्चा है ना तो डेबिट में दिखा दिया भाई हमारा खर्चा हो गया, गुड्स सेंड किया हमने। और इसकी जनरल एंट्री बना के देखोगे, कल मैंने लास्ट लेक्चर में जो सिखाई थी वो भी ऐसा ही था, consignment account debit to goods sent on consignment. Okay, आप चाहे तो डेट का कॉलम भी इसमें बना सकते हैं, मैंने नहीं बनाया है, ठीक है, ओके। नेक्स्ट आगे बढ़े, Bharat accepted of 1 lakh rupees B R. देखो बी आर जो है वो किसने लिखा होगा, वो लिखा होगा कपिल ने, है ना। और एक्सेप्ट किसने किया होगा, वो किया होगा सामने वाली पार्टी भरत ने, तभी तो कपिल के लिए वो बी आर है ना। ओके, अब मतलब भरत ने कुछ ऐसा एक एग्रीमेंट स्वीकार कर लिया जिसमें भरत ने बोला है कि कुछ महीने बाद में मैं आपको इतने रुपए देने की गारंटी देता हूँ। तो वो जो बी आर है वो 1 लाख रुपए का है, 1 लाख रुपीज़ का बी आर उसने थर्ड जून 2016 को एक्सेप्ट कर लिया। तो इसकी कोई जनरल एंट्री अगर आप करेंगे तो ठीक है, इसकी एंट्री हो जाएगी B R account debit to Bharat. इसकी एंट्री क्या होगी, B R account debit to Bharat. Bharat ने हमें कुछ एडवांस में दे दिया ना, तो भरत अकाउंट में जब उस एंट्री की हम लेजर करेंगे, उसको हम पोस्टिंग करेंगे, तो भरत अकाउंट में आ जाएगा बाय बी आर, कि भरत ने हमें पैसे दे दिए ना। ओके, कितने, 1 लाख, 1 लाख का भरत ने हमने एक तरीके से हमें एडवांस में पेमेंट कर दिया है। ओके ठीक है, अब क्या हुआ, Kapil discounted it from bank at 90,000। Kapil ने क्या किया, इस बी आर को ले जाके बैंक से डिस्काउंटेड करा दिया। और कपिल जब बैंक से डिस्काउंटेड कराएगा तो कल मैंने एंट्री बताई थी, कैश अकाउंट डेबिट कितना, 90,000 रुपये, क्योंकि 90,000 आएंगे बैंक से। बी आर गया कितने का, 1 लाख रुपए का, तो 10,000 रुपये का क्या हो गया, हमें नुकसान हो गया, जो बैंक की कमाई है, और उसको हम डिस्काउंट बोलते हैं, और उसको हम कहाँ डाल देंगे, Consignment Account के अंदर, यहाँ डालेंगे। तो consignment account debit to, to आप क्या लिखेंगे, टू आप यहाँ पर आ, लिखेंगे बी आर, ठीक है, टू क्या लिखेंगे, बी आर। ओके, हाँ, और कितना, दस हज़ार, ओनली डिस्काउंट वाला अमाउंट आएगा। ओनली क्या आएगा, डिस्काउंट वाला अमाउंट आएगा। मैं वही चेक कर रहा था, डिस्काउंट दस हज़ार है, ठीक है। एक लाख का बी आर था, बी आर था, नब्बे हज़ार में उसको हमने आ, डिस्काउंटेड करा लिया, तो टेन थाउजेंड का हमें डिस्काउंट का लॉस हो गया। ओके, लॉस और एक्सपेंडिचर Consignment Account के डेबिट साइड में। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा जो हमारा कपिल है उसने कुछ खर्चे किए, यानी कि कंसाइनर ने खर्चे किए, वेजेस थ्री थाउजेंड, रेलवेज फ्रेट टू थाउजेंड और पैकिंग एक्सपेंस वन थाउजेंड। तो ये क्या एंट्री करेगा, consignment account debit to cash या बैंक। तीन तरह के खर्चे हैं, तीनों को जोड़ लो, आपका आ गया three thousand, two thousand, one thousand, three thousand, two thousand, one thousand, ये कितने हो गए, सिक्स थाउजेंड। ये किसके एक्सपेंडिचर है, ये कंसाइनी के एक्सपेंडिचर है, इसलिए टू कैश लिखा। कंसाइनर, कंसाइनर के एक्सपेंडिचर है, कपिल के खर्चे हैं, इसलिए टू कैश लिखा। अगर भरत के होते, कंसाइनी के होते तो मैं यहाँ भरत लिखता। ओके, आगे भरत ने भी कुछ खर्चे किए। Bharat paid one thousand for unloading, मतलब उस माल को उतराने के उसने वन थाउजेंड किए। फाइव हंड्रेड ऑक्ट्री, पाँच रुपये उसने टैक्स चुकाया, ऑक्ट्री चुंगी कर होता है, टैक्स होता है, वो चुकाया। और two thousand godown rent, godown rent उसने जो गोडाउन ले रखा उसका रेंट उसने दो हज़ार रुपये पे किया। ओके, तो ये किसके खर्चे हो गए, ये हो गए भरत के। तो consignment account debit to Bharat, ये भी खर्चा तो है लेकिन भरत ने किया है, मतलब भरत को हमें पैसे देने पड़ेंगे इसलिए। तो इसके भी खर्चों की मैं टोटल कर लेता हूँ, वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और two thousand, three thousand five hundred. Okay, अब भरत में इसकी लेजर करेंगे तो consignment account debit to Bharat, Bharat में क्या आ जाएगा, बाय, भरत बोलेगा ना एक लाख बी आर के लेने हैं, तीन हज़ार पाँच सौ मैंने खर्चा किया वो भी लेना है, तो बाय यहाँ आ जाएगा कंसाइनमेंट। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। आगे Bharat received commission five percent, general commission and two percent del creditor commission. General commission total sale पे दी जाती है, डेल क्रेडिटर कमीशन जो है उधारी, उधार सेल पे दी जाती है। तो टोटल कमीशन है आपका सेवन परसेंट, लेकिन टोटल सेल पे पाँच परसेंट, क्रेडिट सेल पे दो परसेंट। ओके, अब देखते हैं सेल कितनी है। आगे लिखा हुआ है Bharat sold one hundred cycle of for cash at eighteen hundred per cycle और fifty cycle on credit two thousand per cycle. Bharat ने साइकिलें बेच दी है, तो इधर हम लिख देंगे भरत अकाउंट, क्योंकि भरत से पैसा लेना है हमें और हमारी इनकम है इसलिए क्रेडिट, क्योंकि सेल है। एक तो कैश है, एक क्रेडिट है। कैश कितनी है, कैश है आपका एटीन हंड्रेड रुपीज़ की पर साइकिल और हंड्रेड साइकिल बेची है, तो हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय एटीन हंड्रेड ये हो गया एक लाख अस्सी हज़ार। और जो क्रेडिट में उधार में जो आपने भरत ने साइकिलें बेची है वो पचास और दो हज़ार रुपये की एक, टू थाउजेंड की वन, वो वन लाख, तो टोटल आ गया आपका दो लाख अस्सी हज़ार।
अब कमीशन भी देना है ना भरत को, हाँ तो कमीशन यहाँ दे देते हैं, टू भरत अकाउंट लिखेंगे क्योंकि कमीशन देना है। तो भरत चाहे भरत से जो भी लेन देन होगा ना वो भरत अकाउंट में डालना है, ठीक है, ओके, ताकि बाद में उसका एडजस्टमेंट हो जाए। जैसे ये भरत अकाउंट है ना, क्रेडिट है तो इधर आ जाएगा डेबिट में, टू कंसाइनमेंट भरत अकाउंट के अंदर, ठीक है, कितना 280। अब इसके ऊपर कमीशन भी कैलकुलेट कर लेते हैं। एक तो है नॉर्मल कमीशन, एनएल लिख देता हूँ, नॉर्मल कमीशन। नॉर्मल कमीशन तो टोटल पे मिलेगा 280 पे, और वो है आपका 5%, और ये 5% हो जाएगा 14,000। और 1 लाख जो है इस पे वो del creditor commission, del creditor commission DL लिख रहा हूँ, वो 1 लाख का 2%, 2,000, टोटल कितना हो गया 16,000, ये उसका कमीशन हो गया, ठीक है। और ये भरत अकाउंट इधर है ना, तो इसको भी इधर ट्रांसफर कर देंगे बाय कंसाइनमेंट। भरत को ये देना है, ये सब भरत को देने हैं, ये भरत से लेना है, तो नेट पेमेंट आ जाएगा अपने आप, कितना हो गया 16,000। ओके, आगे क्वेश्चन में देखते हैं और क्या है। Bharat sent account of sale after deducting expenses and commission on thirtieth June, prepare necessary journal entry in the books of Kapil and Bharat. Okay, Kapil की बुक्स में कर रहे हैं आज, तो यहाँ तक हो गया। अब हमको सबसे पहले एक चीज़ कैलकुलेट करनी है, फिर हम इसका प्रॉफिट एंड लॉस देख सकते हैं। वो बताया क्या है, वो है आपको अनसोल्ड स्टॉक निकालना होगा। अनसोल्ड स्टॉक ऐसा स्टॉक जो भरत के पास में था लेकिन बिका नहीं, ऐसा था क्या? हाँ था ना, हमने 200 साइकिल उसको सेंड करी थी भरत को, उसमें से भरत ने बेच कितनी दी, भरत ने 100 कैश में बेच दी, 50 उधार बेच दी, टोटल 150 बेच दी। तो भरत के पास अभी भी साइकिल कितनी पड़ी है, 50, लेकिन उस साइकिल की वैल्यू कितनी? अब कोई बोले सर एक 1500 की थी ना, नहीं बेटा, उस साइकिल की वैल्यू 1500 नहीं है, उस पर हमने कुछ खर्चे भी किए हैं। जब गुड सेंड किया, जो भी गोडाउन तक पहुंचने के पहले के खर्चे हैं वो सारे लेने हैं हमको, गोडाउन में पहुंचने के बाद के नहीं। हाँ ओके, तो उसको रिकरिंग एक्सपेंसेस बोलते हैं। तो अनसोल्ड स्टॉक आपको कैलकुलेट करना है तो कैसे करेंगे, तो देखिए अनसोल्ड स्टॉक, ठीक है, अब क्वेश्चन मैंने हटा दिया है तो मैं यहाँ पर अनसोल्ड स्टॉक दिखाता हूँ आपको। सबसे पहले आपको क्या करना है, cost of goods sent on consignment, total goods sent consignment पे किया वो कितने का था, वो था 3 लाख रुपए का। ओके, उसमें आपको ऐड कर देने हैं, अभी नो लॉस वगैरह तो है नहीं कुछ, वरना इसका अलग ट्रीटमेंट होता है। ऐड में एंड कर देने हैं आपको, ऐड कर देने हैं कंसाइनर के expense, consignor expense, consignor expense ये दे देखो 6000 रुपये के खर्चे किए थे उसने, आ, कपिल ने, ठीक है, वो ले लेने हैं।
ऐड कर देने आपको कंसाइनी के एक्सपेंस, यानी कि भरत के खर्चे, क्योंकि उससे भी गुड्स की कॉस्ट बढ़ गई। जितने खर्चे होंगे गुड्स की कॉस्ट बढ़ती जाएगी, है ना, वरना तो तीन लाख का ही था, लेकिन और कर दिए तो वो गुड्स महंगा होता गया। बट कंसाइनी के एक्सपेंसेस कौन से लेने पता है आपको? जो कंसाइनी के वो एक्सपेंसेस लेने हैं जो उसके गोडाउन में पहुंचने से पहले पहले के हैं। मतलब जैसे गोडाउन रेंट भी था तो वो नहीं लेना। तीन कंसाइनी, एक भरत ने तीन तरह के खर्चे किए थे। एक उसने किया था अनलोडिंग वन थाउजेंड, वो ले लेंगे हम। एक उसने आगे किया था ऑक्ट्री के, वो भी टैक्स बीच में रास्ते में लग जाता है। और टू थाउजेंड उसने गोडाउन रेंट के थी, वो गोडाउन रेंट नहीं लेना है, वो नॉन रिकरिंग एक्सपेंस है, हमको रिकरिंग लेने हैं, ठीक है। आ, तो ये हो गया आपके पंद्रह सौ, तो यहाँ पर पंद्रह सौ हमने और ऐड कर देने। तो टोटल आप देखेंगे तो ये हो जाएंगे तीन छः सात, तीन लाख सात हज़ार पाँच सौ। तो ये तीन लाख सात हज़ार पाँच सौ का जो टोटल हमारा कॉस्ट है वो कितनी साइकिल पे है, टू हंड्रेड। हमारे पास कितनी साइकिल बची हुई है, पचास, तो उसको पचास पे ले आइए, आपका अनसोल्ड स्टॉक कैलकुलेट हो जाएगा। मैं कर देता हूँ, तो three lakh seven thousand five hundred divide by two hundred multiply by fifty, seven six eight seven five, छिहत्तर हज़ार आठ सौ पचहत्तर, ये आप यहाँ लिख दीजिए seven six eight seven five, और अब आप टोटल करके प्रॉफिट कैलकुलेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ टोटल कर लेता हूँ, इसमें ऐड कर देते हैं two lakh eighty thousand, three fifty six, three fifty six eight seven five, और उसमें से लेस कर देते हैं ये सब। हाँ, क्या क्या है, थ्री लाख लेस कर लेता हूँ मैं एक सबसे पहले तो, फिर है टेन थाउजेंड, फिर है सिक्स थाउजेंड, फिर है थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड और फिर है सिक्सटीन थाउजेंड। तो जो हमारा कपिल है उसको इस बिजनेस से कितना प्रॉफिट हुआ, twenty one three seven five. Bharat को इसमें से कुछ नहीं मिलेगा, भरत को सिर्फ कमीशन मिलता है, वो हम उसके पी एन एल अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे, इक्कीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर। यह आया balancing figure three five six eight seven five, okay. और भरत का देख लो भैया कितने लेने कितने देने। भरत से लेने थे हमें दो लाख अस्सी हज़ार, उस भाई भरत ने सेल किया ना दो लाख अस्सी हज़ार का, तो भरत वो हमें पैसे देगा, तो भरत से दो लाख अस्सी हज़ार लेने थे। लेकिन भरत क्या करेगा देखो, दो लाख अस्सी हज़ार में से एक लाख रुपए जो हमने उसने एडवांस में बी आर दिया था उसके काट लेगा, तीन हज़ार पाँच सौ उसके खर्चे हुए उसके वो काट लेगा, और कमीशन उसको कितना देना था सोलह हज़ार रुपये का, उसके भी भरत पैसे काट लेगा। बाकी हम भरत से मांगते हैं एक लाख साठ हज़ार पाँच सौ, वो भरत हमें दे देगा, तो हम यहाँ लिख देंगे बाय कैश, या चेक देगा तो बैंक, एक लाख साठ हज़ार पाँच सौ।
तो ये आ गया दो अस्सी, ठीक है, इसकी टोटल। इसका क्या करना है, इसका कुछ भी नहीं बेटा, देखो ये जो गुड्स सेंड टू कंसाइनमेंट था ना, इसमें चला जाएगा बाय Consignment Account, और इसका जो भी बैलेंस है वो सीधा ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफर करना है बस। तो ये थ्री लाख आ गया और इसका बैलेंसिंग फिगर इधर आ रहा है, उसको हम यहाँ कर देंगे टू ट्रेडिंग अकाउंट। जो कपिल है हमारा कंसाइनर है, उसके ट्रेडिंग अकाउंट में इसको ट्रांसफर कर देंगे, क्योंकि एक तरह का वो गुड सेंड किया है। ओके, ठीक है, तो इस तरीके से ये हमारा क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट हो जाता है। ओके, नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम इस चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे। आपका सपोर्ट चाहिए थोड़ा सा, क्योंकि दिन भर बहुत सारी क्लासेस वगैरह लगती है, आ, फ्री नहीं है, लेकिन फिर भी आपके लिए टाइम निकाल के हम लेक्चर्स अपलोड करते हैं, क्योंकि आपके बहुत सारे कमेंट आते हैं तो वो देख के मन होता है। तो इसी तरीके से कमेंट करते रहिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। हाँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, बाय बाय, थैंक यू।